Hello dear student, we were discussing about the nucleus या केंद्रक। केंद्रक क्या होता है, कहाँ पाया जाता है, कैसे काम करता है। और इससे पहले वाले वीडियो में हमने केंद्रक की बाहर की संरचना और उसके बाद में उसमें पाए जा रहे वजह जो केंद्रक छिद्र है, न्यूक्लियर पोर कॉम्प्लेक्स, उसको स्ट्रक्चर और किस तरह से फंक्शन करता है उसके बारे में हमने पढ़ा। इस, इसके अलावा जो न्यूक्लियर पोर के अलावा जो ट्रांसपोर्ट होता है अक्रॉस the nuclear membrane, जैसा हमने हिस्टोन और राइबोसोम्स का एक एग्जांपल लिया। इसके अलावा जो मेजर जो ट्रांसपोर्ट होते हैं उसको इस डायग्राम में दर्शाया गया है। और जैसा कि हम सब जानते हैं कि न्यूक्लियस के अंदर क्या है, डीएनए है। डीएनए से आरएनए का फॉर्मेशन भी न्यूक्लियस के अंदर हो रहा है। न्यूक्लियस से सॉरी डीएनए से देन उसके बाद में आरएनए का फॉर्मेशन होता है। आरएनए में ट्रांसफर आरएनए का फॉर्मेशन होगा, मैसेंजर आरएनए का फॉर्मेशन होगा, राइबोसोमल आरएनए का फॉर्मेशन होता है। तीनों प्रकार के आरएनए का फॉर्मेशन उसमें होगा, ठीक है। आ, इसके बाद में जैसा कि हम जानते हैं राइबोसोमल आरएनए राइबोसोमल प्रोटीन के साथ में मिल करके राइबोसोमल सब यूनिट बनाता है। मैसेंजर आरएनए क्या करता है, मैसेंजर आरएनए कोशिका से बाहर चला जाता है, सॉरी केंद्रक द्रव्य से बाहर कोशिका द्रव्य में चला जाता है। वहाँ जाकर के आगे जाकर के वो प्रोटीन का फॉर्मेशन करता है with the help of transfer RNA. किसकी हेल्प से? ट्रांसफर आरएनए की हेल्प से। कोश ये आ, ये क्या है, साइटोप्लाज्म, ये साइटोप्लाज्म और ये न्यूक्लियस और ये न्यूक्लियोप्लाज्म, ठीक है। तो ट्रांसफर आरएनए भी बाहर आएगा, कोशिका द्रव्य में आएगा, मैसेंजर आरएनए बाहर आएगा। इसके अलावा राइबोसोमल जो सब यूनिट्स जो बनती है वो भी बाहर आती है। तो ट्रांसफर आरएनए बाहर आएगा, मैसेंजर आरएनए बाहर आएगा और राइबोसोम आरएनए राइबोसोम सब यूनिट के साथ मिलकर के कोशिका द्रव्य में आता है। और कोशिका द्रव्य में आने के बाद में प्रत्येक जो राइबोसोम्स, तीनों प्रकार के राइबोसोम्स मिलकर के आ, क्या बनाते हैं, आ, उससे फिर प्रोटीन का फॉर्मेशन होगा ट्रांसलेशन प्रोसेस के थ्रू। ये डीएनए से आरएनए का फॉर्मेशन ये ट्रांसक्रिप्शन हो गया, डीएनए से डीएनए का फॉर्मेशन ये रेप्लिकेशन के अंदर आता है। तो ये आ, ये क्या है यहाँ पे, आ, ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है और ये साइटोप्लाज्म है, आ, ये न्यूक्लियर न्यूक्लियोप्लाज्म।
इसके अलावा जब रेप्लिकेशन होता है, जब रेप्लिकेशन होता है, रेप्लिकेशन कहाँ होगा? न्यूक्लियस के अंदर होगा। और न्यूक्लियस के अंदर एक डीएनए से दूसरे डीएनए की कॉपी बनती है। उस डीएनए से डीएनए का फॉर्मेशन करने के लिए, जैसा कि आप सब और हम सब जानते हैं, डीएनए में जो मेन जो मॉलिक्यूल्स जो काम आते हैं, एक तो उसमें हिस्टोन प्रोटीन्स काम आते हैं, नॉन हिस्टोन प्रोटीन्स काम आते हैं। इसके अलावा चारों तरह का ए टी जी सी जो न्यूक्लियर जो न्यूक्लियोटाइड्स है वो सब काम आते हैं। और ये सारी जो रिक्वायरमेंट है एक न्यूक्लियस की, वो कहाँ से पूर्ति होती है? साइटोप्लाज्म के थ्रू न्यूक्लियस में एंटर होते हैं। ठीक है, आ, तो आ, ये एक तरह से ट्रैफिक है, आ, या हम कह सकते हैं कौन-कौन से मॉलिक्यूल्स न्यूक्लियस के अंदर आते हैं और कौन-कौन से न्यूक्लियस से साइटोप्लाज्म को केंद्रक द्रव्य से कोशिका द्रव्य में जाते हैं। इसके अलावा भी बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं जिनकी ज़रूरत फ्रिक्वेंटली पड़ती रहती है और वो न्यूक्लियर पोर के थ्रू न्यूक्लियस और साइटोप्लाज्म में कंटिन्यूस एक्सचेंज होते रहते हैं ताकि न्यूक्लियस ढंग से काम कर सकें। इसके अलावा जो active transport in nuclear membrane, nuclear membrane के थ्रू या जैसा कि न्यूक्लियर पोर के हम बात करते हैं तो यहाँ पे अभी हमने डिस्कस किया बहुत सारे मॉलिक्यूल्स केंद्रक द्रव्य से कोशिका द्रव्य की तरफ आ जाते हैं, कोशिका द्रव्य से केंद्रक द्रव्य पे जाते हैं। लेकिन जो बड़े जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उनको अंदर बाहर ट्रांसपोर्ट करने के लिए एनर्जी की ज़रूरत होती है, वो थ्रू न्यूक्लियर पोर के ही जा सकते हैं। बहुत छोटे वो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के थ्रू भी जा सकते हैं। तो इसमें एक ये schematic representation of active transport in nuclear membrane. तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन से एक मॉलिक्यूल्स का ट्रांसपोर्ट किस तरह से किया जाता है, तो ये एक समराइज किया गया है। तो सबसे पहले जैसे फॉर एग्जांपल this is ये प्रोटीन है जिसको न्यूक्लियस के अंदर ले जाना है। ये क्या है? ये न्यूक्लियस है और ये साइटोप्लाज्म है, ओके, और ये न्यूक्लियर पोर है। आ, तो यहाँ से ये प्रोटीन है जिसको न्यूक्लियोप्लाज्म के या केंद्रक द्रव्य के अंदर ले जाना है साइटोप्लाज्म से। तो सबसे पहले जो प्रोटीन है उसमें एक एन एल एस सीक्वेंस होती है जो रिकॉग्नाइज करती है कि इसको केंद्र केंद्रक द्रव्य के अंदर जाना है। दूसरा जो मॉलिक्यूल्स है जिसको हम इम्पोर्टेंस के नाम से जानते हैं, ये इम्पोर्टिन और ये प्रोटीन जिस पे एन एल एस सीक्वेंस है दोनों मिलकर के एक कॉम्प्लेक्स बनाते हैं।
ठीक है, आ, ये कॉम्प्लेक्स बनाने के बाद में फिर ये कहाँ जाते हैं, आ, ये जाते हैं न्यूक्लियर पोर पे या केंद्रक जो क्षेत्र है वहाँ पर जाते हैं। जब क्यों इनकी जो सीक्वेंस है वो मैच हो गई है, आ, इसलिए ये ट्रांसपोर्टर के थ्रू जो न्यूक्लियर पोर में है उसके थ्रू ये आसानी से पास हो जाते हैं और ये चले जाते हैं न्यूक्लियर, आ, प्लाज्म में। न्यूक्लियोप्लाज्म में आगे जाकर के क्या होता है कि ये, आ, जो, आ, प्रोटीन जिसका ट्रांसपोर्ट किया गया है न्यूक्लियोप्लाज्म में वो सेपरेट हो जाता है और इम्पोर्टिन, अ, भी सेपरेट हो जाता है और इम्पोर्टिन के साथ में जुड़ जाता है रेन जीटीपी। ठीक है, एक रेन, रेन मॉलिक्यूल्स इसमें जुड़ जाता है। रेन के साथ रेन को क्या चाहिए, एक जीटीपी, जीटीपी, अ, या एटीपी हम इसे कह सकते हैं, अ, समझने के लिए, क्योंकि एनर्जी मॉलिक्यूल्स है। तो एक जीटीपी, अ, इस पे, अ, इम्पोर्टिन पे आकर के जुड़ता है। जैसे जीटीपी और इम्पोर्टिन दोनों एक दूसरे से जुड़ते हैं तो जो प्रोटीन जो, अ, बाहर आया है वो इम्पोर्टिन से अलग हो जाता है। ठीक है, अ, तो इम्पोर्टिन से अलग होने के बाद में जो, अ, फिर ये, अ, जीटीपी, अ, और, अ, सॉरी ये रेन और इम्पोर्टिन दोनों मिलकर के फिर ये क्या करते हैं, अ, transported back to cytoplasm, cytoplasm में बाहर आ जाते हैं और बाहर आने के बाद में फिर ये जीटीपी अलग हो जाता है। अ, ये रेन जो मॉलिक्यूल्स हैं या कॉम्प्लेक्स से कह सकते हैं आप, रेन मॉलिक्यूल्स, अ, यूटिलाइजिंग जीटीपी, और इसके साथ में ये इम्पोर्टेंट इससे अलग हो जाता है। फिर ये दूसरा नेक्स्ट मॉलिक्यूल्स उसको लेने के लिए तैयार हो जाता है। तो कुल मिलाकर के इस जो मैकेनिज्म है, इस मैकेनिज्म में एक एटीपी या एक जीटीपी की एक एनर्जी मॉलिक्यूल्स की ज़रूरत होती है। यहाँ पे ये देखिएगा, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है। The NPS allow freely permeable up to 6 nanometer size molecules. तो ऐसे मॉलिक्यूल्स जिनकी साइज 6 नैनोमीटर या उससे कम है उनको वो, आ, न्यूक्लियर पोर के थ्रू बहुत आसानी से अंदर बाहर आ जा सकते हैं, उनके लिए कोई रेस्ट्रिक्शंस नहीं होती है। लेकिन जो आरएनए है या और दूसरे जो बड़े, आ, प्रोटीन मॉलिक्यूल्स हैं उनको आने जाने के लिए एनर्जी की ज़रूरत रहती है। ठीक है, आ, आ, इसके अलावा, आ, जो nuclear matrix, apart from 80-90 chromatin fiber, some nuclear matrix fiber thought to be present in nucleoplasm which maintains shape and size of nucleus. ये एक इम्पोर्टेंट चीज़ है क्योंकि, अ, एक न्यूक्लियस है उसके स्ट्रक्चर बिल्कुल, अ, एक तो उसकी जो शेप और साइज़ बिल्कुल फिक्स रहनी चाहिए, वो कंटिन्यूसली फ्लेक्सिबल नहीं हो, तो उसको मतलब मेंटेन करने के लिए उसमें बहुत सारे मॉलिक्यूल्स पाए जाते हैं जिनको हम क्रोमेटिन मैट्रिक्स के नाम से जानते हैं। इसके अलावा क्रोमेटिन फाइबर तो इटसेल्फ उनको वो आ, एक साइज प्रदान करते हैं। Nuclear lamina, nuclear lamina actually ये क्या है, जो इनर न्यूक्लियर मेम्ब्रेन है उसके जस्ट नीचे की तरफ, नीचे साइड में पाई जाती है, सरफेस में पाई जाती है और एक जालनुमा स्ट्रक्चर ये बनाती है। सरफेस कहाँ पे, न्यूक्लियस के अंदर की साइड में ये एक जालनुमा स्ट्रक्चर बनाती है। तो उससे क्या है कि न्यूक्लियस को बहुत एक तरह से उसकी जो शेप है उसको मेंटेन करने में सहायता मिलती है। The inner membrane में तो ये सपोर्ट क्या करते हैं, इसको न्यूक्लियस को एक प्रॉपर शेप प्रदान करते हैं। आ, इसके अलावा आ, जो न्यूक्लियर कौन कौन सी चीज़ें हो गई न्यूक्लियस के अंदर, न्यूक्लियर मैट्रिक्स हो गया, न्यूक्लियर लेमिना हो गया, और एक और इम्पोर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है वो जिसे हम क्रोमेटिन फाइबर्स के नाम से जानते हैं। Chromatin fibres basically as we know that it is DNA molecules होते हैं। These DNA molecules associated with the histone protein. DNA molecule histone protein के साथ में मिलकर के क्रोमेटिन फाइबर्स बनाते हैं। क्रोमेटिन फाइबर्स की अगर हम बात करें तो जो डीएनए मॉलिक्यूल्स में पाए जाते हैं, ये क्रोमेटिन फाइबर आगे कॉन्डेंस होकर के क्रोमोसोम्स का फॉर्मेशन करते हैं। इन जब कोशिका विभाजन होती है तो मेटाफेज अवस्था में जो क्रोमेटिन हमें दिखाई देते हैं उनको हम क्रोमोसोम्स या गुणसूत्र के नाम से जानते हैं। जब ये इंटरफेज अवस्था में होते हैं तब इनको हम क्रोमेटिन फाइबर्स के नाम से जानते हैं। क्रोमेटिन फाइबर भी दो प्रकार के होते हैं, एक तो हेटेरोक्रोमेटिन और दूसरे एक तो कॉन्स्टिट्यूटिव है और हेटेरोक्रोमेटिन और दूसरे फैकल्टेटिव हेटेरोक्रोमेटिन। कॉन्स्टिट्यूटिव हेटेरोक्रोमेटिन वो हेटेरोक्रोमेटिन होते हैं जो they condense all together of cell of of any, मतलब ये कभी इनसे ट्रांसक्रिप्शन नहीं होता है, है ना। एक तो कॉन्स्टिट्यूटिव हेटेरोक्रोमेटिन हो गया और फैकल्टेटिव हेटेरोक्रोमेटिन हो गया। ये डिपेंड ऑन साइज, जब जिस की रिक्वायरमेंट होती है तो उसे उस डीएनए के पार्ट से आरएनए या मैसेंजर आरएनए का फॉर्मेशन होता है। तो क्रोमेटिन का जो पार्ट कभी भी मैसेंजर आरएनए नहीं बनाता है उसको हम कॉन्स्टिट्यूटिव हेटेरोक्रोमेटिन के नाम से जानते हैं। और जो डीएनए का पार्ट जो प्रोटीन बनाता है या सॉरी जो मैसेंजर आरएनए का फॉर्मेशन करता है उसको हम फैकल्टेटिव हेटेरोक्रोमेटिन के नाम से जानते हैं। हाँ, ये अब बात अलग है कि आ, कई बार आ, जो मैसेंजर आरएनए का फॉर्मेशन होता है वो आ, एक पर्टिकुलर स्टेज पर हो सकता है, एक पर्टिकुलर सेल में एक पर्टिकुलर प्रकार के मैसेंजर आरएनए का फॉर्मेशन हो सकता है, क्योंकि प्रत्येक जो सेल्स हैं, प्रत्येक जो टिश्यूज है, प्रत्येक जो ऑर्गन है उसके जो प्रोटीन की रिक्वायरमेंट है वो अलग-अलग होती है, इसलिए उसके बनने वाले मैसेंजर आरएनए भी डिफरेंट होंगे। ओके, इसके अलावा जो क्रोमेटिन फाइबर की क्रोमेटिन फाइबर का हम केमिकल अगर एनालिसिस करें तो हमें क्या क्या चीज़ें हमें आ, चार मेजर चीज़ें हमें उसमें आ, मिल सकती है। एक तो डीएनए मॉलिक्यूल्स, एक हिस्टोन प्रोटीन, एक नॉन हिस्टोन प्रोटीन और थर्ड फोर्थ वन है सिंथेसाइजिंग आरएनए, मैसेंजर आरएनए इसमें हो सकता है। Okay, we will discuss in next video about more structure of nucleus की जो फर्दर जो स्ट्रक्चर है, फंक्शन है, उसके बारे में हम पढ़ेंगे।